दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं oreo biscuit से बनने वाली एक बढ़िया सी मिठाई की रेसिपी। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं बनाना।
दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पर लेना है 3 oreo के बिस्किट के पैकेट। हमने यहाँ पर 10-10 रुपये वाले लिए हैं। आप चाहें तो आप 30 रुपये वाला जो एक पैकेट आता है वो भी आप ले सकते हो। तो हमने ये वनीला फ्लेवर का लिया है, वनीला क्रीम है। तो इस सारे पैकेट में से बिस्कुट को अलग कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर लिया है एक मिक्सी का जार, इसी में हम सारे अपने बिस्किट को तोड़ तोड़ कर डाल लेंगे और इसका हम एकदम बारीक सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पर बारीक से एकदम पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। आप चाहें तो इसको छान भी सकते हैं, पर मैंने एकदम बारीक सा किया है, इसकी छानने की ज़रूरत नहीं है इसको। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे या प्लेट में निकाल लेंगे। अब हमने यहाँ पर लिया है कंडेंस मिल्क। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल रखी है, आप चाहें तो आप देख सकते हैं। इसकी बहुत ही अच्छा बनता है घर पर। तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। इसका हम 1 चम्मच डालेंगे और इसको पहले हम इसी से गूँथेंगे। में हमें थोड़ी पानी डालने की ज़रूरत लग रही है। आप चाहें तो वो कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हो या आप दूध भी डाल सकते हो, पर कंडेंस मिल्क से और ही ज़्यादा मीठा हो जाता है, इसलिए हमने थोड़ा इसमें एक छोटा चम्मच के लगभग पानी डाला है। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पर इसका मुलायम सा डो लगाकर तैयार कर लिया है। अब हमने यहाँ पर लिया है डेसिकेटेड कोकोनट, इसे ड्राई कोकोनट पाउडर भी कहते हैं, और हमने आधा कप लिया है। अब हम इसमें भी 1 चम्मच कंडेंस मिल्क या मिल्क मेड डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे येलो फूड कलर। हमने ये लिक्विड वाला लिया है, आप पाउडर या जेल भी ले सकते हो। अब इसको डालकर हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। इसका भी हमें एक डो लगा लेना है, इकट्ठा कर लेना है इसको सभी को पाउडर को। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी चिरौंजी। आप और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो या ऐसे ही सिंपल पका सकते हो। अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें ये नारियल वाला डो लेंगे और एक हम बोर्ड पर ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसका हमें एकदम सिलेंडर टाइप का रोल बनाना है इस तरीके से।
तो दोस्तों हमने इसका सिलेंडर टाइप का रोल बना लिया। इस तरीके से इसको हमें ऐसे ही बनाना है। अब इसको हम एक साइड में रख देंगे। अब हमने लेना है एक पॉलीथीन, इस पर हमें ऑयल या घी से अच्छे से ग्रीस कर देना है।
अब हम इस पर रखेंगे oreo वाला डो। इसको हम पॉलीथीन से कवर कर देंगे। इस तरीके से हमें इसको बेलना है। इसको हमें थोड़ा थिक ही बेलना है, ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है। तो दोस्तों हमने इसको बेल लिया है। अब हम रखेंगे इस पर अंदर की स्टफिंग और इस तरीके से हम इसको रोल करते जाएंगे। इस तरीके से हमें प्रेस करते हुए रोल करना है। आगे का हम काट देंगे तो एकदम इस प्लेन आएगा। अब हम इसको अच्छे से रोल कर लेंगे। अब हम इसको पॉलीथीन से कवर करके 1 से 1.5 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो अच्छे से सेट हो जाएगा। तब उसके बाद हम इसको कट करेंगे। तो दोस्तों अच्छे से सेट हो गया है। अब इसको हम खोल लेंगे। अब इसको हम कट करेंगे। पहले हम साइडों को अलग कट कर लेंगे। अब इसको हम कट करेंगे।
तो दोस्तों हमारा बनकर तैयार है oreo biscuit का रोल। खाने में बहुत ही टेस्टी होगा, बनाने में बहुत ही आसान है। तो आप इसको घर पर ट्राई करके ज़रूर देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना ना भूलें।